आज हम बात करेंगे अयोध्या के राजा और भगवान श्री राम के पिता राजा दशरथ के मुकुट के अनोखे राज के बारे में। अयोध्या के राजा दशरथ एक बार भ्रमण करते हुए वन की ओर निकले। वहां उनका सामना बाली से हो गया। राजा दशरथ की किसी बात से नाराज हो बाली ने उन्हें युद्ध के लिए चुनौती दी। राजा दशरथ की तीनों रानियों में से कैकेयी अस्त्र शस्त्र एवं रथ चलाने में पारंगत थी। अतः अक्सर राजा दशरथ जब कहीं भ्रमण के लिए जाते तो कैकेयी को भी अपने साथ लेकर जाते थे। इसलिए कई बार वह युद्ध में राजा दशरथ के साथ होती थी। जब बाली और राजा दशरथ के बीच भयंकर युद्ध चल रहा था, उस समय संयोग बस रानी कैकेयी भी उनके साथ ही थी। युद्ध में बाली राजा दशरथ पर भारी पड़ने लगा था। वह इसलिए क्योंकि बाली को यह वरदान प्राप्त था कि उसकी दृष्टि यदि किसी पर भी पड़ जाए तो उसकी आधी शक्ति बाली को प्राप्त हो जाती थी। अतः वह तो निश्चित था कि उन दोनों के युद्ध में हार राजा दशरथ की ही होनी है। राजा दशरथ का युद्ध हारने पर बाली ने उनके सामने एक शर्त रखी कि या तो वे अपनी पत्नी कैकेयी को वहां छोड़कर जाएं या रघुकुल किसान अपना मुकुट वहां छोड़कर जाएं। तब राजा दशरथ को अपना मुकुट वहां छोड़ रानी कैकेयी के साथ वापस अयोध्या लौटना पड़ा था। रानी कैकेयी को यह बात बहुत बुरी लगी और वो काफ़ी दुखी रहने लगी। आखिर एक स्त्री को अपने पति के अपमान को अपने सामने कैसे सह सकती है? यह बात उन्हें हर पल कांटे की तरह चुभने लगी कि उनके कारण ही राजा दशरथ को अपना मुकुट छोड़ना पड़ा। वह दिन रात मुकुट की वापसी की चिंता में रहती थी। जब श्री राम जी के राज तिलक का समय आया तब दशरथ जी व कैकेयी को मुकुट को लेकर चर्चा हुई। यह बात तो केवल यही दोनों जानते थे। कैकेयी ने रघुकुल की आन को वापस लाने के लिए श्री राम के वनवास का कलंक अपने ऊपर लिया और श्री राम को वन भिजवाया। उन्होंने श्री राम से कहा भी था कि बाली से मुकुट वापस लेकर आना है। जब अंगद श्री राम जी के दूत बनकर ravan की सभा में गए थे, वहां उन्होंने सभा में अपने पैर जमा दिए और उपस्थित वीरों को अपना पैर हिलाकर दिखाने की चुनौती दे दी। ravan के महल में सभी योद्धा ने अपनी पूरी ताकत अंगद के पैर को हिलाने में लगाई, लेकिन कोई भी सफल नहीं रहा। जब ravan के सभा के सारे योद्धा अंगद के पैर को हिलाने में नाकाम रहे तो खुद ravan अंगद के पास पहुंचा और उसके पैर को हिलाने के लिए जैसे ही झुका, उसके सर से वह मुकुट गिर गया। अंगद वह मुकुट लेकर भगवान श्री राम के पास वापस चले आए। यह महिमा थी रघुकुल के राजमुकुट की। वास्तव में यही मुकुट राजा दशरथ जी का मुकुट था, जिसे ravan बाली से लेकर चला गया था। जब यह मुकुट राजा दशरथ के पास गई तो उन्हें पीड़ा झेलनी पड़ी। बाली से जब ravan वह मुकुट लेकर गया तो बाली को अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ी। इसके बाद जब अंगद ravan से वह मुकुट लेकर गया तो ravan को भी अपने प्राण गंवाने पड़े थे। इस तरह माता कैकेयी के कारण ही रघुकुल के लाज बच सकी। यदि कैकेयी श्री राम को वनवास नहीं भेजती तो रघुकुल सम्मान वापस नहीं लौट पाता।